Hello students, good morning all of you and welcome to the Global World Academy. So आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन में आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं एमपी कांस्टेबल का पेपर, जो कि है 2 फरवरी 2022 का। इससे पहले हम लोग दो पेपर कंप्लीट कर चुके हैं। 1 फरवरी 2022 का फर्स्ट एंड सेकेंड शिफ्ट यहाँ पर हो चुका है। सो आज हम लोग यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट करेंगे 2 फरवरी का। ऐसे ही करते करते वन बाय वन करके सारे ही पेपर साइंस के हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। ओके, यदि आप MPTET grade 2 की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी ये सेशन आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि साइंस देखो कॉमन है, सभी जगह पूछा जाता है, सारी ही चीज़ें जो है सभी सब्जेक्ट जहाँ जहाँ पर भी एग्जाम में आपसे साइंस पूछा जाता है सभी जगह पूछा जाएगा। तो सभी एग्जाम, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी के लिए ये हेल्पफुल रहने वाला है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। बाकी आपका MPTET grade 2 का कंप्लीट कोर्स साइंस के लिए अवेलेबल है और साथ ही MP constable के लिए अलग से अगर आप साइंस JOIN करना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है, और अगर आप टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज़ भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसके लिए आप ऐप पर आ सकते हैं, ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर डायरेक्टली आप प्ले स्टोर से जाकर GLOBAL WORLD ACADEMY ऐप को डाउनलोड करके सारे कोर्सेज के बारे में डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। फिर भी यदि कोई डाउट रह जाता है so this is WhatsApp number, इस पर कॉल करके, इस पर व्हाट्सएप करके आप सारी डिटेल यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पौष्टिक भोजन में क्या चीज़ें सम्मिलित होती है? What does nutritious food include? कल भी सेम क्वेश्चन, मतलब कल इवनिंग वाली जो शिफ्ट थी उसमें भी सेम क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शंस अलग अलग थे। वहां पर हमारे सामने अनाज ऑप्शन सही था, हमने उसका आंसर किया था। तो सेम यहाँ पर कुछ पौष्टिक भोजन आपको निकालना है, बर्गर, पिज्ज़ा, सब्जियाँ, सैंडविच। तो सबसे पौष्टिक भोजन में केवल और केवल वेजिटेबल्स आ सकती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 आपकी स्क्रीन पर है, यदि दरवाजे पर तेल लगाया जाए तो घर्षण पर क्या असर पड़ेगा? If the oil is applied to the door the friction will, मतलब अगर दरवाज़ा, जस्ट लाइक आपने सुना होगा कि बरसात के समय में या फिर इस नॉर्मली भी हम लोग देखें तो ना दरवाजे जो आवाज़ आने लग जाती है उनके अंदर से, या फिर खुलने में थोड़ी दिक्कत आती है, उसका जो हम लोग बोलते कुंडी लगाने में थोड़ी दिक्कत आती है, तो इसको कम करने के लिए या इस घर्षण को कम करने के लिए जो है हम लोग क्या कर रहे हैं, ऑयल लगा रहे हैं। तो बेसिकली क्वेश्चन में पूछा गया है यदि दरवाजे पर तेल लगाया जाता है तो उसकी वजह से जो फ्रिक्शन होता है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, तो एक ही चीज़ है, जैसे एक बॉल बियरिंग वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है, मशीनों में क्यों लगाए जाते हैं, ताकि वहाँ पर क्या हो, फ्रिक्शन कम हो, है ना। तो बेसिकली जितने भी ल्यूब्रिकेंट्स होते हैं, ऑयल वगैरह हो गए, ये सब क्यों लगाए जाते हैं मशीनों में या किसी भी जगह, ताकि यहाँ पर फ्रिक्शन कम हो जाए, घर्षण कम हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पर is a good absorber of moisture. नमी का अच्छा अवशोषक आप यहाँ पर किसे मानेंगे, जो मॉइस्चर को यहाँ पर एब्जॉर्ब कर लेगा। कॉटन यहाँ पर हो सकता है, वैक्स यहाँ पर हो सकता है, एल्यूमिनियम फॉइल यहाँ पर हो सकती है, स्टायरोफॉर्म यहाँ पर हो सकता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? कौन यहाँ पर नमी का अच्छा अवशोषक माना जाएगा? जो भी नमी है, मॉइस्चर है, उसको अवशोषित यहाँ पर कर लेगा। So the right answer is cotton, कपास। कपास सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ऐसे इन जनरली हमें पता भी है, जैसे कि बहुत ही ज़्यादा फेस पर इन जनरल मान लो फेस पर पसीना हो रहा है तो आप कॉटन का यूज़ करते हैं, है ना, रुमाल वगैरह की बजाय आप कॉटन यूज़ करते हैं ताकि वो जल्दी से क्या करता है, नमी को यहाँ पर अवशोषित कर लेता है, ठीक है, बिना आपका मेकअप बिगाड़े। चलिए तो आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर 4 का, जानवर और पक्षियों के लिए निर्मित और कृत्रिम आवास। A blank is a created and artificial habitat for animals and birds. जानवरों और बर्ड्स जो हैं, पक्षी जो हैं, इनके लिए एक प्रकार का आवास निर्मित किया जाता है जिसको जू, चिड़ियाघर, नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर वन कहा जाएगा। तो मानव निर्मित बोला गया, कृत्रिम आवास बोला गया, तो इन चारों में से कृत्रिम आवास केवल चिड़ियाघर हो सकता है, है ना, बाकी ये तीनों प्राकृतिक है। नेशनल पार्क, नेशनल पार्क क्यों? क्योंकि जहाँ पर भी बहुत सारे एनिमल्स हैं, है ना, और हम लोग बोलते हैं जो कि रेयर प्रजाति है, अगर वो उस जगह पर है तो उसके आसपास को यहाँ पर नेशनल पार्क घोषित कर दिया जाता है। उसके आसपास का कुछ लिमिट ऐसा सेट कर दिया जाता है जहाँ पर कोई भी व्यक्ति अपना घर, दुकान, झोपड़ी वगैरह कुछ भी नहीं लगा सकता है। वाइल्ड लाइफ में कुछ अनुमति यहाँ पर होती है, जैसे ऑलरेडी किसी का घर पास में है, है ना, तो उसके आसपास वो लगा सकता है। मतलब ऐसे कि स्पेसिफिक कुछ दुकानों को अलाउ होता है, बाकी कोई भी इसके आसपास किसी भी प्रकार की दुकान, घर नहीं बना सकता है। कुछ लिमिटेशंस होती है। तो यही एक मेन डिफरेंस होता है राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य के अंदर। राष्ट्रीय उद्यान की बहुत सारी लिमिटेशंस होती है कि आप इसमें इस समय प्रवेश नहीं कर सकते, बहुत सारी जगह जाना अलाउ नहीं होता है। वन्यजीव अभ्यारण्य में आप जा सकते हैं, बहुत सारी जगह जो ऐसी जगह है जहाँ पर ऑलरेडी बहुत सारे लोग निवास कर रहे हैं तो उनको रहने का दिया जाता है। ये कुछ ऐसे कंडीशंस होती है और वन के बारे में आपको पता है ही, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। निम्नलिखित में से कौन यहाँ पर अरीय समरूपता को दर्शाता है? Which of the following shows a radial symmetry. आपको ध्यान होगा जब हम लोगों ने मैथ्स पढ़ा था तो मैथ्स में कई सारे क्वेश्चन किए थे सिमेट्रिकल, तो यहाँ पर भी आपसे सेम क्वेश्चन पूछा गया है। हमने जब मैथ्स पेडागोजी पढ़ा था MPTET grade 3 के अंदर, तो हमने ए से लेकर जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट्स और उसमें किस किस प्रकार की सिमेट्री बन रही है वो सारी चीज़ें डिस्कस करी थी ना, शायद आपको ध्यान भी होगा। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है इन चारों में से किस में रेडियल सिमेट्री आपको दिखाई देगी। तो सिमेट्री यहाँ पर इन जनरल दो प्रकार के हम लोग मानते हैं, एक रेडियल मानते हैं, रेडियल से आपको रेडियस त्रिज्या ध्यान आ रही होगी, त्रिज्या से आपको वृत्त सर्कल ध्यान आ जाना चाहिए, और एक होती है बाय वाली।
है ना। बाय that means द्विपक्षीय जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसमें केवल दो पक्ष हो सकते हैं। अब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि दो प्रकार की सिमेट्री, एक बार थ्योरी पढ़ लो फिर क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। रेडियल समरूपता और द्विपक्षीय समरूपता क्या होती है, तो सबसे पहले देख लेते हैं। द्विपक्षीय समरूपता को शरीर समरूपता के रूप में परिभाषित किया जाता है, जहां पर शरीर को केवल एक विमान में दो समान हिस्सों में विभाजित किया जाता है। मतलब ये शरीर है, इसको दो हिस्सों में बीच से अलग कर दिया जाए तो ये वाला हिस्सा बिल्कुल इस वाले हिस्से के इक्वल होगा। बीच से अलग कर दो, ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल है। इसे द्विपक्षीय समरूपता, बायलेटरल सिमेट्री यहाँ पर बोला जाता है। रेडियल समरूपता एक प्रकार की शरीर समरूपता है जहाँ केंद्र से गुजरने वाला कोई भी विमा शरीर के दो बराबर हिस्सों में विभाजित हो जाता है। तो आप इसको ऐसे यहाँ पर समझ सकते हैं। रेडियल समरूपता को ऐसे समझा जा सकता है जैसे कि ये वृत्त हो गया, ठीक है। अब मैं इसके केंद्र से जितनी भी रेखाएं खींचूं, है ना, तो ये वाला हिस्सा, जैसे कि मैंने सबसे पहले ये वृत्त बनाया, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर वृत्त बना दिया है, ठीक है। अब मैंने इसके भाग किए तो ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल है। अब मैंने यहाँ से, मतलब सेंटर से ही, है ना, रेडियस त्रिज्या हमेशा सेंटर से ही होती है, तो अब मैंने इसको ऐसे वाला लाइन खींचा तो ये चारों हिस्से बराबर होने चाहिए। अब मैंने ये वाला लाइन खींचा तो जितने भी टुकड़े हुए हैं आप काउंट कर लो, 1 2 3 4 5 6, 6 टुकड़े बराबर होना चाहिए, ठीक है। अब मैंने ये वाला लाइन खींचा, मतलब सारे टुकड़े, मतलब ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, इसीलिए इसको रेडियल सिमेट्री यहाँ पर बोला जाता है। अब आप एक और एग्जाम्पल देख लो, फिर क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। एग्जाम्पल ऑफ रेडियल सिमेट्री, जैसे कि फोर लीफ क्लोवर यहाँ पर है, एक पत्ती है, है ना, जो उसके चार हिस्से हैं, चार पत्तियों वाली एक पूरा पत्ता हम लोग इसको बोल सकते हैं। अब मैं इसको रेडियल वे में, मतलब इस तरीके से काटूंगी तो इसके सारे हिस्से इक्वल हो जाएंगे। यहाँ पर एक लिली दे रखा है, लिली में भी सारे हिस्से इक्वल होते हैं अगर आप इसकी रेडियल सिमेट्री बनाएंगे। ऑरेंज जो संतरा होता है उसकी स्लाइस करेंगे उसमें भी सारे हिस्से इक्वल होते हैं। स्टारफिश सारे हिस्से इक्वल होते हैं। कॉरल के भी सारे हिस्से इक्वल होते हैं। सैंड डॉलर जो इस प्रकार का होता है, एनिमल की बात कर रहे हैं, तो इसके भी सारे हिस्से इक्वल होते हैं। अभी हम लोग ऑप्शंस पर आएंगे। ऑप्शन में क्या पूछा गया था, तो प्लांट्स का ध्यान रखना आप लोग, लिली, फोर लीफ क्लोवर और ऑरेंज स्लाइस जो है सब प्लांट्स में जो है हम लोग देख सकते हैं रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। और एनिमल्स में स्टारफिश में रेडियल सिमेट्री है, कोरल के अंदर रेडियल सिमेट्री है और सैंड डॉलर के अंदर रेडियल सिमेट्री यहाँ पर पाई जाती है, मतलब सारे हिस्से इक्वल होना, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन यहाँ पर रेडियल सिमेट्री शो कर रहा है, हाइड्रा, अर्थवॉर्म, फिश और फ्रॉग। आप ये सोचो कि यहाँ पर अगर हाइड्रा है, है ना, हाइड्रा प्लांट कुछ इस तरीके का होता है, तो इसको अगर मैं सारे हिस्से, इसको यदि सर्कुलर वे में काटूँ तो इसके क्या हो जाएंगे, सारे हिस्से इक्वल हो जाएंगे। लेकिन जो केचुआ है, मान लो ये केचुआ है इस तरीके का सिंगल है, ठीक है, अगर मैं इसके हिस्से कैसे करूँगी, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि शेप भी उसी प्रकार का होना चाहिए ना, सर्कुलर वे में होना चाहिए। फिश का शेप भी नहीं है और मेंढक भी नहीं है। इनमें बाइलेटरल हो सकती है, है ना, जैसे केचुए में आप बाइलेटरल यहाँ पर बोल सकते हो, ये केचुआ है तो ऊपर वाला हिस्सा जो है नीचे वाले हिस्से के इक्वल हो सकता है, फिश में हो सकता है, फ्रॉग में हो सकता है, लेकिन हाइड्रा में रेडियल सिमेट्री यहाँ पर पाई जाती है। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। दी गई आकृति में निर्मित बहुलक का नाम बताइए। ये जो आकृति है ये क्या है, नाइलॉन है, पॉलिस्टर है, एथेन है या पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड है। तो ये क्या है, आपको ध्यान आ रही होगी, नाइलॉन की रस्सियाँ यहाँ पर दिखाई दे रही है, है ना, तो ये नाइलॉन है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1, जिसमें हो सकता है आपने अपने घर के कपड़े सुखाए हों, गाय के जो बछड़े हों उनको बांधा हो, है ना, कई सारे काम इसके यहाँ पर हो सकते हैं। तो ये बहुलक कौन सा है, ये नाइलॉन है। चलिए आगे बात करते हैं, नाइलॉन के बारे में देख सकते हैं। नाइलॉन कुछ एलिफेटिक यौगिकों पर आधारित कृत्रिम पॉलीमर का एक सामूहिक नाम है। ये एक रेशमी थर्मोप्लास्टिक सामग्री होती है जिसे रेशों, परतों और अन्य आकारों में ढाला जा सकता है। नाइलॉन आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है और इसका प्रयोग दांत के ब्रश जो होते हैं, टूथब्रश वगैरह जो आप यूज़ करते हैं, वस्त्र, सॉक्स, मोजे वगैरह में इसका प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। ठीक है, चलिए question number 7, one second, question number 7 की तरफ हम लोग चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 एसर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है। सबसे पहले एसर्शन रीजन को हिंदी इंग्लिश में देखिए, फिर हम लोग ऑप्शंस के पास आएंगे। The silencer of a motorcycle is broken because of sound. जो मोटरसाइकिल में जो साइलेंसर होता है, जब बहुत ही ज़्यादा साउंड आता है उसकी वजह से टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है। मोटरसाइकिल का साइलेंसर ध्वनि के कारण टूट जाता है, ये अभिकथन या एसर्शन है। रीज़न क्या दे रहा है, क्योंकि because the silencer of a motorcycle is a device that increases the exhaust sound. Motorcycle का साइलेंसर एक ऐसा उपकरण है जो निकास ध्वनि को यहाँ पर बढ़ाता है। आपको ध्यान होगा साइलेंसर नाम इसीलिए रखा गया है साइलेंस करने के लिए, मतलब रोकने के लिए, उसकी आवाज़, मोटर इंजन की आवाज़ को कम करने के लिए, धीमा करने के लिए साइलेंसर का प्रयोग किया जाता है। सो एसर्शन यहाँ पर गलत है। ध्वनि के कारण कभी भी साइलेंसर नहीं टूटता है, तो ये कम्प्लीटली रॉन्ग है। और मोटरसाइकिल का साइलेंसर एक ऐसा उपकरण जो निकास ध्वनि को बढ़ाता है, ये भी गलत है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं क्या कि बोथ are wrong, दोनों के दोनों गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी। एसर्शन भी गलत है और उसके पीछे जो रीज़न कारण दे रखा है वो भी यहाँ पर गलत है। ध्वनि को कम करता है न कि बढ़ाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम रेशम का दूसरा नाम है? Which of the following is another name of artificial silk. Artificial silk को किस नाम से और आप लोग जान सकते हैं कृत्रिम रेशम का दूसरा नाम? एक तो प्राकृतिक रेशा होता है और कृत्रिम रेशम रेयॉन है, पॉलिस्टर है, नायलॉन है या फिर कपास है। देखो कपास तो प्राकृतिक हो गया, ठीक है, इसमें से कृत्रिम कौन है? रेयॉन है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर 1। ये बिल्कुल रेशम की तरह ही यहाँ पर दिखता है, अगर आप देख पा रहे हैं, है ना, बिल्कुल रेशम की तरह ही दिखता है, लेकिन ये मानव निर्मित है, ये आर्टिफिशियल है। तो ये कौन है? रेयॉन यहाँ पर है। ठीक है, चलिए, प्याज काटते समय हमारी आंखों से जलन किसकी उपस्थिति के कारण होती है? प्याज काटते समय आंखों से जलन क्यों होती है, आंखों से आंसू क्यों होते हैं? Because of sulphuric acid. Sulphuric acid निकलता है जो हमारी आंखों में क्या करता है, जलन यहाँ पर पैदा करता है। So correct answer is option number C। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। सोडा क्षार का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of soda ash? मतलब आपको कंफ्यूज करने के लिए इससे कई सारे क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। 4 क्वेश्चन तो इन जनरल यहाँ पर बन जाते हैं, है ना। अभी हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, पहले इसके आंसर पर बात करेंगे। What is the chemical name of soda ash? Sodium carbonate, bicarbonate, nitrate या फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। सो क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए? सोडियम कार्बोनेट Na2CO3, जिसको सोडा ऐश या वॉशिंग सोडा के नाम से भी यहाँ पर जाना जाता है। देखो हिंदी इंग्लिश में कंफ्यूज मत होना, सब कुछ बहुत सिंपल है, है ना। तो ऐसा इंग्लिश देखकर डरना मत कि इंग्लिश में आ गए सब कुछ चीज़ें। Sodium carbonate is often referred to as a soda ash, मतलब सोडियम कार्बोनेट को सोडा ऐश के नाम से और वॉशिंग सोडा के नाम से जाना जाता है। अगर मैं बोलूँ धावन soda, washing soda, that means मैं सोडियम कार्बोनेट की बात कर रही हूँ, मैं सोडा ऐश की बात कर रही हूँ। Sodium bicarbonate is also called a baking soda. Sodium bicarbonate, bi से याद रखो, बाई से बेकिंग, ठीक है, बाई से बेकिंग करनी है, है ना, बाई से काम करने वाली बाई से हमें बेकिंग करवानी है, केक बेक करवाना है, केक बनाना है, तो ऐसे करके आप याद रख सकते हो। Sodium bicarbonate is popularly known as baking soda. Sodium carbonate is made up of sodium and acid. Sodium carbonate किससे बना हुआ है? सोडियम से और एसिड से बना हुआ है, जो हमारा सोडा ऐश है और वॉशिंग सोडा है। सोडियम बाइकार्बोनेट जो है, नाम में ही सोडियम है तो सोडियम तो होगा ही सही, सोडियम है, एसिड है, लेकिन उसके साथ उसमें हाइड्रोजन भी है, है ना। तो ये कुछ अच्छी सी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा ही याद रखनी है। आपके रूम में जहाँ पर आपने शॉर्ट नोट्स बना के लगा रखे हैं उसमें ये 4 चीज़ें आप ऐड करना। Sodium carbonate, soda ash, washing soda, इसमें होता है सोडियम और एसिड, ठीक है। और sodium bicarbonate is baking soda, इसमें होता है sodium acid plus hydrogen. Clear है? चलिए आगे बात करते हैं शुद्धिकरण के लिए आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली रासायनिक विधि, है ना। शुद्धिकरण के लिए मतलब प्योरीफाई करने के लिए हम लोग किस चीज़ का प्रयोग करते हैं? जस्ट लाइक वाटर प्योरीफायर में हम लोग किस चीज़ का प्रयोग करते हैं? क्लोरिनेशन का, क्लोरीन गैस का, ऑक्सीडेशन का, हाइड्रोजनीकरण का या गैल्वेनेशन का। तो बेसिकली क्लीनिंग के लिए हम लोग क्लोरिनेशन का, क्लोरीनीकरण प्रक्रिया का प्रयोग करते हैं। तो chlorination is a commonly used chemical method for purifying. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा कवक नहीं है? स्पाइरोग्रा, ब्रेड मोल्ड, पेनिसिलियम या फिर एस्परगिलस। तो इनमें से कौन कवक नहीं है? इसमें से एक शैवाल है, एल्गी है, वो आपको बताना है शैवाल यहाँ पर कौन है। तो स्पाइरोग्रा एक शैवाल है, बाकी तीनों के तीनों आपके कवक हैं।
ठीक है, आप यहाँ पर डिटेल इसका देख सकते हैं, सबकी डिटेल एक साथ लिखी हुई है, स्पाइरोग्रा से लेकर आपके तीनों ऑप्शंस की। स्पाइरोग्रा एक कवक नहीं है, ये एक प्रकार का शैवाल है, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है। ग्रीन कलर की घास आपको लग रही है गीली गीली, है ना, तो ये स्पाइरोग्रा है, एक प्रकार का शैवाल है जो क्लोरोफाइटा फैमिली से कनेक्टेड है। कवक के विपरीत इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, है ना, जो कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करता है और अपना भोजन खुद ही बना लेता है, किसी पर डिपेंडेंट नहीं, किसी पर आश्रित नहीं। तो स्पाइरोग्रा एक प्रकार का शैवाल है, क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हो जाती है, अपना भोजन खुद बना लेते हैं। आमतौर पर आपको ये मीठे पानी में दिखाई देंगे और ये अपने अद्वितीय सर्पिला आकार के कारण क्लोरोप्लास्ट के लिए जाने जाते हैं। आगे ऑप्शन थे आपके पास ब्रेड मोल्ड, पेनिसिलियम, है ना, पेनिसिलिन अलग है, है ना, जो दवा, और ये पेनिसिलियम है, और अगला है एस्परगिलस। तो ये तीनों के तीनों कवक हैं। ब्रेड मोल्ड एक प्रकार का कवक है जो आमतौर पर ब्रेड और अन्य पके हुए सामानों पर उगता है, उसको ब्रेड मोल्ड बोला जाता है। पेनिसिलियम कवक की एक प्रजाति, एंटीबायोटिक दवाओं में इसका उपयोग किया जाता है और नीले पनीर में नीले रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल फैक्टर भी पेनिसिलियम है। और एस्परगिलस कवक की एक प्रजाति है जो मिट्टी सड़ती वनस्पति, जो मिट्टी हम लोग सड़ती हुई वनस्पति, जो पेड़ पौधे खराब हो रहे हैं और इंडोर वातावरण में ये पाई जाती है। एस्परगिलस की कुछ प्रजातियों का उपयोग भोजन और पेय पदार्थों के उत्पादन में भी किया जाता है, जबकि अन्य एलर्जी और अन्य समस्या जो श्वसन संबंधी समस्या उसका कारण यहाँ पर बन सकता है। तो ये एक प्रकार का कवक है। ठीक है, तो ब्रेड मोल्ड ब्रेड के ऊपर, पेनिसिलियम एंटीबायोटिक दवाओं में इसका प्रयोग करते हैं और नीले पनीर में जो नीला रंग होता है वो पेनिसिलियम की वजह से ही पाया जाता है। और एस्परगिलस भी कवक की एक प्रजाति है, मिट्टी में पाया जाएगा, सड़ती हुई वनस्पतियों में आपको ये देखने को मिल सकता है उगता हुआ। और एस्परगिलस की कुछ प्रजातियों का उपयोग हम लोग भोजन और पेय पदार्थों में भी करते हैं, जो एलर्जी और श्वसन संबंधी समस्याओं को यहाँ पर जन्म देता है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 12। अच्छा, ये हमने कर लिया, कौन कवक नहीं है, तो स्पाइरोग्रा यहाँ पर एक कवक नहीं है, बाकी सारे के सारे कवक हैं। वर्मी कंपोस्ट में प्रयोग होने वाले रेड वॉर्म के लिए भोजन के रूप में क्या दिया जाता है? वर्मी कंपोस्ट में जो रेड वॉर्म होते हैं उनको किस प्रकार का भोजन चाहिए? उनको नमक दे दो, उनको पिकल दे दो, उनको दूध से बनी चीज़ें दे दो, या टी रिमेंस चाय पत्ती जो बचती है चाय बनने के बाद वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो वर्मी कंपोस्ट में प्रयोग होने वाले रेड वॉर्म को आप टी रिमेंस यहाँ पर चाय अपशिष्ट दे सकते हैं, जिसको वो खाकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर है। कौन सी व्युत्पत्ति मात्रक वॉट का प्रतिनिधित्व यहाँ पर करेगी? तो आपको यहाँ पर बताना है वॉट यानी कि शक्ति का जो मात्रक है वो तो आपको पता ही था कि वॉट होता है, है ना, जेम्स वॉट के द्वारा इसको सर्च किया गया था, that's why इसका नाम शक्ति का मात्रक वॉट यहाँ पर रखा गया है। लेकिन इससे काम नहीं चलेगा, आपको क्या बताना है, पूरा फॉर्मूले में बताना है, यूनिट्स बतानी है, है ना। तो अब आपको शक्ति का फॉर्मूला पता होना चाहिए।
शक्ति का फॉर्मूला क्या होता है? कार्य बटा समय होता है, ठीक है, ये तो पता है, शक्ति का फॉर्मूला कार्य बटा समय होता है। अब कार्य का मात्रक क्या होता है वो आपको बताना चाहिए। कार्य मतलब 1 जूल, कार्य मतलब क्या होता है? 1 जूल, है ना। और 1 जूल को हम लोग कैसे लिख सकते हैं? 1 न्यूटन मीटर यहाँ पर लिख सकते हैं। अच्छा, विजिबल है सारी चीज़ें, मैं एक बार और ऊपर लिख रही हूँ, है ना। शक्ति का मात्रक क्या होता है? वॉट होता है। वॉट को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट यहाँ पर कर सकते हैं? मतलब एक शक्ति टोटल आपने कितना कार्य किया और कितने समय में किया, कार्य बटा समय, ठीक है। अगर मैं कार्य की बात करूँ तो कार्य क्या होता है? 1 जूल यहाँ पर होता है, ठीक है, 1 जूल होता है। 1 जूल को मैं कैसे लिख सकती हूँ? 1 न्यूटन मीटर में लिख सकती हूँ। सो वर्क है ना, ये वर्क है, work is equal to 1 newton metre, है ना, जिसको हम लोग 1 जूल लिखते हैं। अब आपको पता है 1 न्यूटन कितना होता है, अगर आपको ये पता है तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर 1 न्यूटन यहाँ पर होता है, किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर 1 न्यूटन यहाँ पर होता है। सो वर्क कितना हो जाएगा, मैं बस जो भी लिखा हुआ है एज it is यहाँ पर बनाते जा रही हूँ, है ना। सारे क्वेश्चन मोस्टली यूनिट्स वाले क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व किए जाते हैं, जहाँ जितना भी एडवांस आपसे पूछा है, एडवांस से आप क्या करें, धीरे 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 बेसिक की तरफ आते जाएं, आपकी यूनिट्स निकलती जाएगी और याद रह जाता है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है। देखो वर्क की वैल्यू मैं यहाँ पर रख रही हूँ, 1 न्यूटन की वैल्यू कितनी है? किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, ये न्यूटन की यूनिट हो गई, इंटू मीटर, क्योंकि ये मीटर यहाँ पर दे रखा है, ये मीटर है ना, तो मैंने वर्क की वैल्यू रख दी kilogram metre per second square into metre. So मेरा वर्क यहाँ पर कितना हो गया, मेरा वर्क हो गया kilogram metre square per second square, ये कार्य की यूनिट आ गई। अगर ये वॉट की जगह कार्य का पूछता तो मेरा आंसर आ जाता है kilogram metre square per second square, जो कि यहाँ पर दे रखा है। तो ये किसकी यूनिट है, ये तो वर्क की यूनिट हो गई, ठीक है। हर एक ऑप्शन दो दो है, मतलब वो हिंदी इंग्लिश करते हैं ना तो दोनों में आ जाते हैं, ठीक है, मतलब वो एक ही है। ये आपका पहला ऑप्शन है, बीच वाला दूसरा, फिर ये तीसरे के दो, फिर ऐसे आगे चलते रहेंगे, ठीक है, क्लियर है। ये वर्क की हो गई। अभी हमको शक्ति का निकालना है, तो शक्ति का मात्रा कितना होता है? कार्य बटा समय। कार्य की यूनिट कितनी हो गई? Kilogram metre square per second square, है ना। अब इसमें क्या बचा हुआ है, डिवाइड में समय बचा हुआ है, बटे में समय बचा हुआ है, that means एक समय और ऐड कर देती हूँ। So kilogram metre square per second cube, इसको कैसे लिखा जा सकता है? किलोग्राम मीटर स्क्वायर सेकेंड का थ्राइस, है ना। कहाँ लिखा हुआ है? ऑप्शन नंबर 1 के अंदर लिखा हुआ है। तो ये हो गया आपका आंसर। देखो हमने कुछ भी नहीं करना था, जैसा जैसा दे रखा है हम लोग बस वैसा वैसा भी लिखते तो सारा आंसर आ जाता। हमको बोला है कि भाई वाट का निकालो, है ना, वाट का प्रतिनिधित्व शक्ति का, शक्ति का क्या फॉर्मूला होता है? टोटल कार्य कितने समय में किया गया है। तो हमको कार्य का पता है क्या? कार्य मतलब 1 जूल, 1 जूल मतलब 1 न्यूटन मीटर। न्यूटन की वैल्यू कितनी होती है? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे करके आपको पूरा सॉल्व यहाँ पर करते जाना है और ऐसे आप यहाँ पर आगे बढ़ते जाएंगे। किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, ठीक है, इंटू मीटर हो गया तो यहाँ से कार्य की आ गई और डिवाइड बाय समय करना था तो एक समय और लगा दिया, तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर और सेकेंड का इनवर्स, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पर करेक्ट हो जाए। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप एक बार ये भी देख लीजिए। शक्ति वह दर है जिस पर कार्य किया जाता है, सो कार्य बटा समय हो गया। एक अश्व शक्ति औद्योगिक क्षेत्र में शक्ति मापने की जो यूनिट होती है एक अश्व शक्ति होती है। एक अश्व शक्ति 746 वाट के बराबर होती है। एक किलोवाट पावर क्या होता है, एक सेकेंड में किए गए 1000 जूल कार्य। एक किलोवाट की क्षमता को यहाँ पर, शक्ति को यहाँ पर बताता है। कार्य किसके बराबर होता है, 1 जूल यानी कि 1 न्यूटन मीटर के, ठीक है। तो ये कुछ 14 क्वेश्चंस थे जो आपके एग्जाम में यहाँ पर पूछे गए थे, वो हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। I hope कि सेशन आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा हो। कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा सेशन कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा ताकि सारे स्टूडेंट जिन्हें नहीं पता है क्लासेस आपके रेगुलर है वो भी इस क्लास में ऐड हो पाएँ। ओके, सो सेशन को ओवर करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.